Hello friend, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम आपको uddipan parivartan Kaushal के बारे में बताएंगे। ये भी माइक्रो टीचिंग की ही एक कौशल होती है। अगर आप फाइल बना रहे हैं तो सबसे पहले आप अपने विद्यालय का नाम लिखते हैं, उसके बाद छात्र अध्यापक का नाम लिखते हैं, उसके बाद दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि के लिए एक ओवरव्यू खाका खींचते हैं। इसको आपको ब्लैक बोर्ड पर भी सब कुछ अच्छे से लिखना रहता है। आज हम यहाँ पे आपको विज्ञान विषय के लिए और उप विषय भौतिक विज्ञान के लिए सूक्ष्म पाठ योजना uddipan parivartan Kaushal का बताएंगे और प्रकरण जिसका रहेगा प्रकाश। कौशल के घटक। uddipan parivartan Kaushal के आठ घटक होते हैं। इन्हीं घटकों को ध्यान में रखते हुए ही हम लेसन प्लान तैयार करते हैं। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो घटक होता है वो होता है श्रव्य दृश्य क्रम परिवर्तन। इस पे आप बच्चों को एक चार्ट के माध्यम से यह सब कुछ बताने का प्रयास करते हैं जो आपको कक्षा में बताना रहता है। चार्ट के माध्यम से बच्चे जो होते हैं आसानी से किसी चीज़ को पकड़ते हैं और वो आपसे ज़्यादा से ज़्यादा उसके बारे में जानना चाहते हैं। उसके बाद हम पूर्व ज्ञान लिखते हैं कि बच्चे प्रकाश उत्पन्न करने वाली वस्तुओं की जानकारी रखते हैं। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करने लगते हैं। इसमें हम क्रम संख्या, छात्र अध्यापक कथन और छात्र छात्रा के कथन लिखते हैं। हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि अंधेरे कमरे में हम कोई वस्तु कैसे ढूंढते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर टॉर्च या बल्ब जला के हम अंधेरे कमरे में वस्तु को ढूंढते हैं। उसके बाद हम पुनः क्वेश्चन करेंगे कि टॉर्च या बल्ब जलाने पर कमरे में क्या होता है, तो बच्चे बताएंगे सर टॉर्च या बल्ब जलाने पर कमरे में प्रकाश हो जाता है। उसके बाद हम बच्चों के सामने एक मॉडल प्रस्तुत करेंगे, उस पर सब कुछ सूर्य, चंद्रमा, उसके बाद टॉर्च, बल्ब, सब कुछ उसमें प्रकाश देने वाले स्रोत जितने रहेंगे उसका उसमें फिगर बना रहेगा। उस फिगर को हम दिखाने के बाद बच्चों से फिर उसको हटा लेंगे और हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश का सबसे बड़ा स्रोत क्या है, तो बच्चे बताएंगे सर प्रकाश का सबसे बड़ा स्रोत सूर्य है। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश देने वाले कुछ प्राकृतिक स्रोतों के नाम बताइए, तो बच्चे बताएंगे सूर्य, तारे, जुगनू, ये सब प्राकृतिक स्रोत हैं प्रकाश देने वाले। उसके बाद हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि मानव निर्मित प्रकाश के स्रोतों के नाम बताइए, तो बच्चे बताएंगे टॉर्च, मोमबत्ती, बल्ब आदि ये सब मानव निर्मित प्रकाश के स्रोत हैं। उसके बाद हम पुनः क्वेश्चन करेंगे बच्चों से कि दीप्त वस्तु किसे कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर जो वस्तुएं प्रकाश स्वयं उत्पन्न करती हैं उन्हें हम दीप्त वस्तु कहते हैं, जैसे सूर्य, तारे। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि आदीप्त वस्तु किसे कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर जो वस्तु दूसरे के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं उन्हें आदीप्त वस्तु कहते हैं, जैसे चंद्रमा। चंद्रमा जो होता है वो आदीप्त वस्तु है क्योंकि यह सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है, चंद्रमा में कोई प्रकाश नहीं होता है। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश किरणों की दिशा कैसी होती है, तो बच्चे बताएंगे सर समांतर होती है क्योंकि प्रकाश सीधी रेखा में चलती है। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि प्रकाश जिस मार्ग पर चलता है उसे क्या कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर प्रकाश का गमन पथ कहते हैं।
हम uddipan parivartan Kaushal में सात से आठ क्वेश्चन करते हैं। उसके बाद हम क्वेश्चन करना बंद कर देते हैं क्योंकि माइक्रो टीचिंग ज़्यादा से ज़्यादा पाँच या दस मिनट की ही होती है, उसी के अंदर हमको सब कुछ करना रहता है। उसके बाद हम निरीक्षण तालिका बनाते हैं, इसमें कौशल के घटक और टैली चिन्ह लिखते हैं। जो निरीक्षक होता है, आप जितने घटकों का प्रयोग किए रहेंगे उसके लिए यहाँ पे सही या गलत का टिक लगाता है। उसके बाद सुझाव आलोचना, अगर निरीक्षक को आपके शिक्षण को कुछ कमियां रहती हैं या कुछ बताना रहता है तो यहाँ पे अपने विचारों को व्यक्त करता है। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।